हाँ मेरा नाम रेणुका गौड़ है और मैं म्यूज़िशियन हूँ, वोकलिस्ट हूँ और सॉन्ग राइटर भी हूँ और म्यूज़िक और रही हार्ट और सोल से जुड़ने की बात है तो कहते हैं जब दिल का रिश्ता बनना होता है जिससे उसी से बन जाता है। और ऐसी जो संस्था जो कि आपके दिल को छूती है, आपकी रूह को टच करती है, मैं उसको उसका नाम देना ही चाहूँगी। वाकई में वो हार्ट एंड सोल है जिनसे मैं जुड़ी हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि बीइंग ए म्यूज़िशियन मैं सुनती हर तरह का म्यूज़िक हूँ, चाहे वो ओरिजिनल म्यूज़िक है, चाहे डेवोशनल है, चाहे वेस्टर्न म्यूज़िक है, सुनती सब कुछ हूँ। लेकिन मुझे जो सेटिस्फेक्शन मिलती है गा के डेवोशनल म्यूज़िक, और सबसे ज़्यादा मैं अपने टाइम में म्यूज़िक टीचर रही थी तो मुझे पैट्रियोटिक सॉन्ग बहुत पसंद है, जो मैं लिखती हूँ, जिसकी मैं धुन भी बनाती हूँ, बहुत अच्छा लगता है, मुझे फील होता है। और जो वेडिंग रिचुअल्स में है ना ट्रेडिशनल सॉन्ग्स, उसमें मैं थोड़ा सा ज़्यादा इन्वॉल्व होती हूँ। ये तीन जॉनर है, डेवोशनल, पैट्रियोटिक और वेडिंग। प्रभावित तो ये वैसे तो कहते हैं फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन, पर जहाँ भी जैसे भी जिस ग्रुप में भी हमने मैंने इनके बारे में पढ़ा, हार्ट एंड सोल जो भी दिखा ना, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव देखा, आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलता है और आपको मुझे ऐसा लगा जो फैमिली एटमॉस्फेयर थोड़ा सा फील हुआ रीडिंग करके। ये मेरा फर्स्ट इंटरव्यू है और मैं फर्स्ट टाइम ही मिल रही हूँ सबसे। सो मैं व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए से ही जुड़ी हूँ, तो अभी तक का तो मेरा जो फील होता है पॉजिटिव होता है। बाकी आगे जब थोड़ा सा जब प्रैक्टिकली बात करेंगे आगे चल के और तो मैं पूरा पूरा बता पाऊँगी। वैसे अभी तक पॉजिटिव वाइब्स आती हैं इस ग्रुप से। बचपन से ही मुझे गाने का शौक़ था, तो मेरे पापा ने मुझे बहुत एनकरेज किया, मेरे चाचू हैं तो उन्होंने बहुत इनकरेज किया। फिर मैंने स्कूलिंग में भी बहुत सारे क्लासिकल म्यूज़िक के लिए बहुत सारे प्राइजेस लिए, स्कूल को रिप्रेजेंट किया और प्राइजेस जो मिलते थे वो दोहों में मिलते थे, क्योंकि हमारे समय में हिंदी कंपटीशन बहुत होते थे और वैदिक मंत्रों का उच्चारण का भी एक कोई कंपटीशन होता था, तो वहाँ से गाते गाते हिंदी रेसिटेशन, इंग्लिश रेसिटेशन, कई पंजाबी इवेंट्स में भी मैंने भाग लिया। तो स्कूल की मतलब बहुत वर्सेटाइल स्टूडेंट थी मैं, पढ़ाई में बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी फ्रैंकली स्पीकिंग, लेकिन हिंदी, इंग्लिश और इसमें कमांड थी। तो उसके बाद बचपन से ही लिखने का शौक़ हो गया। जब छोटी क्लास में थी, सेवन्थ एट्थ में लिखना, छोटे छोटे पोएम्स लिखना, छोटे छोटे गीत बन, बना देना। और सबसे ज़्यादा क्रेडिट जो मैं अपने संगीत का देती हूँ, अपने पेरेंट्स के बाद देती हूँ अपनी म्यूज़िक टीचर रेखा सेन जी को, जिन्होंने हर लैंग्वेज का जब मैं उस स्कूल में थी मुझे सिखाया। और मैं रघुमल आर्य कन्या से पढ़ी हूँ, आर्य समाज स्कूल से। सो, अभी तक वो वो चीज़ें काम आ रही है। जब भी मैं संस्कृत बोलती हूँ या वैदिक मंत्रों का उच्चारण करती हूँ वेडिंग्स में कहीं से, तो मुझे बहुत उसका अप्रिसिएशन मिलता है। और ख़ुद गीत लिखती हूँ और डेवोशनल म्यूज़िक मैं गाती हूँ अनूप जलोटा जी के साथ, जो कि हमारे भजन सम्राट के नाम से जाने जाते हैं। उनके साथ मैंने भी किए हैं भजन्स और उसके अतिरिक्त मैं उनके साथ डेली या कहीं भी जहाँ पे अच्छा इवेंट होता है उसमें मैं परफॉर्म करती हूँ और बहुत सारे देशभक्ति गीत लेके। इनफैक्ट आज एक जून को मेरा एक गीत रिलीज़ भी हुआ है मेरे ही चैनल जिसका नाम है रेणुका गौड़, उस पर आ, उसका शीर्षक है खेलो इंडिया, जिसके की गेम्स जो शुरू होने जा रहे हैं वो चार जून से शुरू होने जा रहे हैं। तो मैं चाहूँगी कि एक लाइन में उसकी सुना दूँ, अगर आप इजाज़त दें तो। खेलो इंडिया हे हे खेलो इंडिया हे हे, चल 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 दौड़ रे तू, दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के कर ले चल तू, खेलो इंडिया हे हे खेलो इंडिया। मिलता है और ख़ुद गीत लिखती हूँ और डेवोशनल म्यूज़िक मैं गाती हूँ अनूप जलोटा जी के साथ, जो कि हमारे भजन सम्राट के नाम से जाने जाते हैं। उनके साथ मैंने डेब्यू भी किए हैं भजन्स और उसके अतिरिक्त मैं उनके साथ डेली या कहीं भी जहाँ पे अच्छा इवेंट होता है उसमें मैं परफॉर्म करती हूँ और बहुत सारे देशभक्ति गीत लेके। इनफैक्ट आज एक जून को मेरा एक गीत रिलीज़ भी हुआ है मेरे ही चैनल जिसका नाम है रेणुका गौड़, उस पर उसका शीर्षक है खेलो इंडिया, जिसके की गेम्स जो शुरू होने जा रहे हैं वो चार जून से शुरू होने जा रहे हैं। तो मैं चाहूँगी कि एक लाइन में उसकी सुना दूँ, अगर आप इजाज़त दें तो। खेलो इंडिया हे हे खेलो इंडिया हे हे, चल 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 दौड़ रे तू, दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के कर ले चल तू, खेलो इंडिया हे हे खेलो इंडिया। जो खेल महोत्सव होने जा रहा है, जो मोदी जी के द्वारा युवा को जितना भी एनकरेज कर रहे हैं, कहते हैं युवा देश के निर्माता हैं, तो उसको मैंने ध्यान रखते हुए ये कंपोज़ किया, लिखा और म्यूज़िक करके, और आज ये टेलीकास्ट हो गया। मेरा डेब्यू जो था वो सोनू निगम के साथ पहली मूवी था, उसके बाद फिर कोविड सा लग गया। मूवी का नाम था बरखा। सो, क्योंकि मैं जो है भारत की मिट्टी से जुड़ी हूँ और मुझे मैंने बताया पैट्रियोटिक या रिचुअल्स में फोक गाना बहुत अच्छा लगता है, तो मेरा सोनू निगम जी के साथ आया था बरखा मूवी में पहला डेब्यू जो मैंने गाया था, और उसमें बहुत बोल्ड एनर्जेटिक वॉइस की ज़रूरत थी, जो कि मनाली में मैंने फोक गाया था। मैं उसकी चाहो तो पहली दफ़ा हुआ है ये क्या, मैं मुझमें नहीं हुआ जाने क्या, ये तो सोनू जी की लाइन में थे। अब जो हीरोइन गाती है वो मनाली की वॉइस में, असा दायरा पारा मिल कड़ी जाड़ा हो, तुझो दिल च बसाए कड़े पाड़ा हो, ये लाइन थी जो मैंने डेब्यू किया। हाँ, मेरे को जैसे शौक तो बचपन से था, लेकिन प्रोफेशनली मैंने बिल्कुल डेडिकेशन जो दिया वो दस पंद्रह साल से दिया है। पहले मैं म्यूज़िक टीचर्स थी, मैं जॉब थी मेरी गवर्नमेंट जॉब, मैंने उसको छोड़ दिया और फिर इसमें लगी। तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं है, दस पंद्रह साल है, पर जो टाइम आएगा आएगा। मेरा ऐसे नहीं कि स्ट्रगल करना, मैं मैं काम बिल्कुल करती रहूँगी। मुझे ये शौक़ नहीं कि मुझे ये मिलेगा नहीं करूँगी, जब तक जो काम करूँगी। मेरे मुझे ज़्यादा सक्सेसफुल लाइफ से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लाइफ ज़्यादा पसंद है जो मेरे पास अभी भी है। बस अभी मैं सक्सेसफुल होने के लिए कर रही हूँ सेटिस्फाइड हूँ। हाँ सब नए बच्चे हैं, बस थोड़ा सा वो गाते बहुत अच्छा है, बहुत बहुत मतलब मैं सुनती हूँ बड़े रियलिटी शो में इतना करते हैं, पर जब मैं देखती हूँ उनको कुछ नहीं मिलता ना, जैसे वो नहीं कर पाते उस लेवल का या नहीं गा पाते तो वो बड़े मायूस होते हैं। तो प्लीज़ आप डिप्रेशन में मत जाओ, चिल मारो, खुश हो, ज़िंदगी बहुत पड़ी है। और ज़िंदगी मैं ये नहीं बोलूँगी स्ट्रगल का दूसरा नाम है, ये लक पे डिपेंड करता है। अगर आपका लक भी खुलना होगा तो हो जाएगा, पर आप एफर्ट करते रहो। मैंने भी ऐसे बहुत लोग मेरे, मैं बहुत लोगों को देख के इंस्पायर हुई जो आज भी काम करते हैं। लता जी अभी तक गाती थी तो ये थोड़ी किसी चीज़ के लिए गाती थी या कुछ भी, अभी भी वो लोग उनके फेस पर देखें कितना कॉन्फिडेंस है, फ्रस्ट्रेशन नाम की चीज़ नहीं है। तो बस आप खुश रहिए, चिल मारिए, करते रहिए काम, पढ़ाई भी कीजिए। हाँ, मेरा यूट्यूब चैनल है जिस चैनल का नाम है रेणुका गौड़, ये मेरा यूट्यूब चैनल है। और मेरा इंस्टा, ट्विटर और ईमेल एड्रेस है वो सभी इसके वॉइस ऑफ रेणुका के नाम से है। तो मेरे को इंस्टा पे फॉलो कीजिए, ट्विटर पे फॉलो कीजिए और एफबी पे फॉलो कीजिए, और वो है वॉइस ऑफ रेणुका।